हेलो दोस्तों, आलू और methi की एकदम डिफरेंट और यूनिक सी रेसिपी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। अगर इस तरीके से आप methi ki sabji बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। बहुत बार ये शिकायत आ जाती है कि जब भी हम methi ki sabji बनाते हैं ना आलू के साथ तो वो बहुत ज़्यादा कड़वी लग जाती है। तो एक ट्रिक के साथ मैं आपको ये रेसिपी बताने वाली हूँ, इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख लिया था। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो गया, मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ प्याज जिन्हें मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था उन्हें डाल दिया, दो लाल मिर्च डाल दी। अब देखिए दोस्तों, हमें लाल मिर्च डालने के बाद इसे एक मिनट तक ही भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। और गैस की फ्लेम हमारी मीडियम टू लो ही रहना चाहिए, हाई फ्लेम पे हम इसे नहीं रखेंगे, नहीं तो प्याज का कलर एकदम से चेंज हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ देखिए बातें करते करते एक मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं दो चम्मच लहसुन का पेस्ट, तो जिसे मैंने खल्लड़ में बांटा हुआ था, यानी कि खल्लड़ में पीसा हुआ था। ठीक है, तो अगर आपके पास पेस्ट हो ना तो वो भी आप ले सकते हैं, या फिर मिक्सी में पिसा हुआ पेस्ट भी आप ले सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा सिर्फ हमें लहसुन का पेस्ट ही लेना है, इसमें अदरक का पेस्ट हमें नहीं डालना है। अगर आपने इसमें अदरक का पेस्ट डाल दिया ना तो सब्ज़ी आपकी कड़वी लगेगी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ पे हमने सिर्फ एक मिनट के लिए ही लहसुन को भुना है। उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ आलू, जिन्हें मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया था। अगर दोस्तों आप उबले आलू का यूज़ कर रहे हैं ना तो आगे वीडियो में मैं बता दूँगी कि वो आपको कब डालना है। अब अच्छी तरह से हमें तेल में इसे मिक्स कर लेना है, क्योंकि हम इसमें कच्चे आलू का यूज़ कर रहे हैं। कच्चे आलू को तेल में तलने से ना सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बस एक बार मिक्स कर दिया, अब हमें इसे ढक के पका लेना है। और यहाँ दोस्तों दो मिनट हो गए हैं, तो हम एक बार इसे चला देते हैं। इसे चलाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह से अगर हमने नहीं चलाया ना तो नीचे के आलू तो अच्छी तरह से पक जाएंगे और ऊपर से कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए बीच में एक दो बार इसे हमें चला देना है। और ये लीजिए, वापस से हमने दो मिनट हो गए हैं और मैं बीच-बीच में इसे दो तीन बार चला भी लिया था। तो यहाँ आप देख सकते हैं लहसुन का कलर भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और जो हमारे आलू हैं वो भी अच्छे तरह से पक गए हैं। तो इस तरह से किसी चाकू चम्मच से आप देख सकते हैं कि आलू हमारे अच्छी तरह से पक गए हैं ना, उसके बाद ही हमें आगे की प्रोसेस करनी है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि आपने लहसुन को जला दिया है, तो जी नहीं, लहसुन को मैंने इसमें ज़्यादा ही पकाया है। एक बार आप मेरी तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा, आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। इसमें ना लहसुन का जो टेस्ट होता है ना methi में, वो बहुत बढ़िया आता है, इसीलिए उसे थोड़ा सा मैंने डार्क ब्राउन ही किया हुआ है। अब मैं यहाँ पे methi डाल रही हूँ, तो मैंने दोस्तों यहाँ पे तीन सौ ग्राम हरी methi ली है, जिन्हें मैंने अच्छी तरह से पानी में वॉश कर लिया था, उसके बाद कट कर लिया था।
वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसीलिए मैंने वो वीडियो में नहीं बताया है। बस थोड़ी methi डालते जाएंगे और उसे चलाते जाएंगे, क्योंकि methi में पानी होता है तो एक साथ वो कढ़ाई ना पूरी भर जाएगी, इसीलिए देख सकते हैं आप थोड़ा-थोड़ा इसे चलाते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। और मात्र दो मिनट में ही आप देख सकते हैं इस तरह से जो methi है वो बिल्कुल कम हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों methi में पानी होता है तो पहले वो फूली फूली लगती है। तो दोस्तों अगर आप उबले आलू का यूज़ कर रहे हैं तो वो सब्ज़ी के लास्ट में डालिएगा, ठीक है। और देखिए <laughs> बातें करते करते हमारी methi भी अच्छी तरीके से तला गई है। और यहाँ पे एक डंठल मैंने लिया है methi का, उसे दबा के देखा, बहुत अच्छी तरह से वो मसल गया, आप देख सकते हैं। तो यही इंडिकेशन है कि हमारी जो methi है वो अच्छे तरीके से तला गई है। अब हम डाल देते हैं इसमें सूखे मसाले। तो कभी भी दोस्तों पत्ते को दबा के आपको नहीं देखना है, हमेशा डंठल को ही आपको दबा के देखना है। सूखे मसाले में मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच मैंने लिया है हल्दी पाउडर और एक चम्मच ही मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर, वो साथ में स्वाद अनुसार नमक। सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों लाल मिर्च भी अपने अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन methi की sabji ना थोड़ी सी कड़वी लग सकती है अगर आपने मिर्च थोड़ी कम डाली तो, इसीलिए आप एक चम्मच डाल लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको मिक्स करते रहना है, मात्र दो मिनट लगेंगे, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। पानी हमें बिल्कुल भी इसमें ऐड नहीं करना है। और ये देखिए चलाते चलाते हमारी methi का कलर भी एकदम परफेक्ट आ गया है और बहुत ही बढ़िया से पक गए हैं मसाले भी और हमारी सब्ज़ी भी। तो गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे ढक के अब हमें नहीं रखना है, नहीं तो हमारी methi की sabji कड़वी हो जाएगी जब तक कि ये थोड़ी सी ठंडी नहीं हो जाती। तो ये लीजिए सर्व कर लेते हैं एक क्यूट सी कढ़ाई में। और कलर आप देख सकते हैं हमारे methi और आलू का कितना परफेक्ट है। एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसे रोटी के साथ एंजॉय करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो ना तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल यानी कि Renu Recipes चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये बिल्कुल फ्री है। तो मैं तो इसे रोटी के साथ एंजॉय कर रही हूँ। आप ये रेसिपी कब ट्राई कर रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।